नमस्ते विद्यार्थियों, डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आज हम छठी कक्षा के प्रथम अध्याय जिसका नाम है वीर तुम बढ़े चलो, इस कविता की हम शुरुआत करने जा रहे हैं और ये कविता आप सबको याद करना है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं बच्चों, पाठ का नाम वीर तुम बढ़े चलो और इसके रचयिता यानी कवि का नाम है द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। तो बच्चों, आपके हिंदी पाठ्यपुस्तक जिसका नाम है भाषा मंजरी, भाषा मंजरी के ये पहले अध्याय के रूप में ये पाठ उपलब्ध है। बच्चों, यहाँ जो आप तस्वीर देख रहे हैं वो रचयिता यानी कवि द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी की है। तो बच्चों, चलिए हम लोग इस कविता का पहले हम लोग आदर्श वाचन कर लेते हैं। वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, हाथ में ध्वजा रहे, बाल दल सजा रहे। बाल दल यानी बच्चों का दल। वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, हाथ में ध्वजा रहे, बाल दल सजा रहे, ध्वज कभी झुके नहीं। ध्वज यानी कि झंडा, यानी कि पताका, यानी कि फ्लैग। ध्वज कभी झुके नहीं, दल कभी रुके नहीं, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। देखें बच्चों, ये पहली पहला जो स्टेंजा है कितना ये राइमिंग है, कितना लयात्मक है। आप इसे याद करिए। वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, हाथ में ध्वजा रहे, बाल दल सजा रहे, ध्वज कभी झुके नहीं, दल कभी रुके नहीं, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो। सिंह यानी कि लायन, शेर। सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो, तुम निडर डरो नहीं, तुम निडर डटो वहीं, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, मेघ गरजते रहें, मेघ बरसते रहें। मेघ यानी कि बादल। मेघ गरजते रहें, मेघ बरसते रहें, बिजलियाँ कड़क उठें, बिजलियाँ तड़क उठें, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, प्रात हो कि रात हो, प्रात यानी कि सुबह, रात यानी कि रात्रि, प्रात हो कि रात हो, संग हो ना साथ हो, सूर्य से बढ़े चलो यानी कि सूर्य के समान बढ़े चलो, चंद्र से बढ़े चलो, चंद चांद के समान, चंद्रमा के समान बढ़े चलो, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। प्रात हो कि रात हो, संग हो ना साथ हो, सूर्य से बढ़े चलो, चंद्र से बढ़े चलो, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। एक ध्वज लिए हुए, एक प्रण किए हुए, भूमि के लिए, पितृभूमि के लिए, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। अन्न भूमि भी में भरा, वारी भूमि में भरा। अन्न यानी कि अनाज, भूमि यानी कि ज़मीन, भूमि यानी कि हमारी जो धरती है उसमें अन्न भरी हुई है। वारी, वारी यानी कि पानी, है ना, पानी कहाँ भरी हुई है? ये भी धरती में। अन्न भूमि में भरा, वारी भूमि में भरा, यत्न कर निकाल लो, रत्न भर निकाल लो, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो, सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो, तुम निडर डरो नहीं, तुम निडर डटो वहीं, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। हाथ में ध्वजा रहे, बाल दल सजा रहे, ध्वज कभी झुके नहीं, दल कभी रुके नहीं, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो, तुम निडर डरो नहीं, तुम निडर डटो वहीं, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। मेघ गरजते रहें, मेघ बरसते रहें, बिजलियाँ कड़क उठें, बिजलियाँ तड़क उठें, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। प्रात हो कि रात हो, संग हो ना साथ हो, सूर्य से बढ़े चलो, चंद्र से बढ़े चलो, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। एक ध्वज लिए हुए, एक प्रण किए हुए, मातृभूमि के लिए, पितृभूमि के लिए, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। अन्न भूमि में भरा, वारी भूमि में भरा, यत्न कर निकाल लो, रत्न भर निकाल लो, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। तो बच्चों, ये कविता आप लोग याद कर लीजिए।
और बच्चों, मैं आपको बता देता हूँ कि आप जिन द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी को आप देख रहे हैं बच्चों, ये बच्चों के लिए तो ये बहुत ही महान हैं और इनके द्वारा बहुत कुछ लिखा गया है आप लोगों के लिए और इसी कारण से इनको बच्चों का गांधी भी कहा जाता है। और बच्चों, मैं आपको बता दूँ कि उत्तर प्रदेश सरकार में ये शिक्षा सचिव भी रह चुके हैं और अपने जीवन में इन्होंने असंख्य बच्चों के लिए कविताएँ लिखी हैं। बहुत सारी जो कविताएँ हैं वो हमारे टेक्स्ट बुक में भी स्थान पाती हैं और इनके द्वारा लगभग 26 कविता संग्रह तैयार किया गया है बच्चों के लिए। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। तो इस कविता से जुड़े, जुड़ा हुआ जो भावार्थ है और पाठ से जो प्रश्न है और आगे व्याकरण संबंधी जो सवाल है उनको मैं आपको बाद में दूसरे वीडियो के माध्यम से लेकर उपस्थित होऊँगा। तो अभी फ़िलहाल आप इस प्रयाण गीत को याद कर लें, जिसका नाम है वीर तुम बढ़े चलो। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।